एक व्रद व्यक्ति अपने बहु बेटे के यहां शहर रहने गया उम्र के इस पड़ाव पर वे अत्यंत कमजोर हो चुका था उसके हाथ कापते थे और दिखाई भी कम देता था वो एक छोटे घर में रहते थे पूरा परिवार और उसका चार वर्षय पोता एक साथ डिनर टेबल पर खाना खाते थे लेकिन व्रद होने के कारण उस व्यक्ति को खाने में बड़ी दिक्कत होती थी कभी मटर के दाने उसकी चमत से निकल कर फर्ष पर बिखर जाते थे तो कभी हाथ से दूठ छलक कर मेज पोश पर बिखर जाता था बहु बेटे एक दो दिन ये सब सहन करते रहे पर अब उन्हें अपने पिता के इस काम से चड़ होने लगी हमें इनका कुछ करना पड़ेगा लड़के ने कहा बहु ने भी हां में हां मिलाई और बोली आखिर कब तक हम इनकी वज़े से खाने का मज़ा किरकिरा करते रहेंगे और हम इस तरह चीजों का नुकसान होते भी नहीं देख सकते अगले दिन जब खाने का वक्त हुआ तो बेटे ने एक पुरानी मेज को कमरे के कौने में लगा दिया अब बुड़े पिता को वहीं अकेले बैठ कर अपना बोजन करना था यहां तक कि उनके खाने के बरतनों की जिगे एक लकड़ी का कटोरा दे दिया गया ताकि अब और बरतन ना तूट फूट सके बाकी लोग पहले की तरह अराम से बैठ कर खाते और जब कभी कबार उस बुज़ूर्ग की तरफ देखते तो उनकी आखों में आसु दिखाई देते यह देखकर भी बहु बेटे का मन नहीं पिगलता वे उनकी छोटी से छोटी गलती पर देरो बाते सुना देते वहाँ बैठा बालक भी यह सब ध्यान से देखता रहता और अपने में मस्त रहता एक रात खाने से पहले उस चोटे बालक को उसके माता पिता ने जमीन पर बैठ कर कुछ करते हुए देखा तुम्हें क्या कर रहे हो? पिता ने पूछा बच्चे ने मासूमियत के साथ उत्तर दिया अरे मैं तो आप लोगों के लिए एक लकडी का कटोरा बना रहा हूँ ताकि जब मैं बड़ा हो जाओं तो आप लोग इसमें खा सके और वह पूने अपने काम पर लग गया पर इस बात का उसके माता पिता पर बहुत गहरा असर हुआ उनके मुँ में से एक भी शब्द नहीं निकला और आखों से आसू बहने लगी वो दोनों बिना बोले ही समच चुके थे कि अब उन्हें क्या करना चाहिए उस रात वो अपने भूडे पिता को वापस दिना टेबल पर ले आए और फिर कभी उनके साथ अबदर वेवार नहीं करा दोस्तों हम अक्सर अपने बच्चों को नेतिक शिक्षा या मौरल वैलियूस देने की बात करते हैं पर हम ये बूल जाते हैं कि असल शिक्षा शब्दों में नहीं हमारे कर्म में छुपी होती है अगर हम बच्चों को बस ये उपदेश देते रहें कि बड़ों का आदर करो सब का सम्मान करो और खुद अपना उलट वेवार करें तो बच्चा भी ऐसा ही करना सीखता है इसलिए कभी भी अपने पैरेंट्स के साथ ऐसा वेवार ना करें कि कल को आपकी संतान भी आपके लिए लकडी का कटोरा त्यार करने लगें अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन दबाएं